हेलो एवरीवन, सो आज की इस क्लास में बिहार स्टेट एग्जाम से रिलेटेड Sociology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं। ये टेस्ट सीरीज़ फोर्टीन्थ है एंड इससे पहले जो क्लासेस हुई हैं टेस्ट सीरीज़ वाली बिहार स्टेट एग्ज़ाम के लिए, उसका प्लेलिस्ट में फ़ोल्डर बना बना दिया गया है, वहाँ पर आपको सारी क्लासेस मिल जाएंगी। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, J R F, P G T, G I C या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं। क्वेश्चन है, अनुकूलन एवं विचलन को एक ही पैमाने के दो छोर के रूप में किसने माना है? अनुकूलन और विचलन को एक ही पैमाने के दो छोर के रूप में इनमें से किसने माना? ऑप्शंस दिए गए हैं दुर्खीम, मर्टन, पार्सन्स, क्रोबर। बताइए, Durkheim, Merton, Parsons, Kroeber options दिए गए हैं। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? पार्सन्स होगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पार्सन्स की बात आती है तो टॉलकट पार्सन्स ने संस्थाकरण की अवधारणा दी हुई है और द्वितीयक संस्था की भी अवधारणा दी है। यहाँ पर याद रखिएगा, द्वितीयक संस्था की अवधारणा किसने दी है? पार्सन्स ने। और संस्थाकरण की अवधारणा किसने दी है? पार्सन्स ने। संस्था के विकास की अवधारणा पूछा जाए किसने, किसका है ये कॉन्सेप्ट, किसका है? समनर का है। संस्था का विकास का जो कॉन्सेप्ट है वो समनर का है। और संपूर्ण संस्था या समग्र संस्था जिसे टोटल इंस्टीट्यूशन कहा जाता है, ये कॉन्सेप्ट गॉफमैन का हो जाएगा। ठीक है, और पार्सन्स के तीन महत्वपूर्ण योगदान है समाजशास्त्र में। पहला हो जाएगा फंक्शनलिज्म जिसे प्रकार्यवाद कहा जाता है, दूसरा हो जाएगा सोशल सिस्टम यानी कि सामाजिक व्यवस्था, और तीसरा हो जाएगा सोशल एक्शन जिसे सामाजिक क्रिया कहा जाता है। तो इन बातों को ध्यान में रखिएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से कौन तर्क देता है कि जातियां सामाजिक वर्गों की विशिष्ट स्वरूप है जो कम से कम प्रवृत्ति के रूप में सभी समाजों में पाई जाती हैं? ऑप्शन है Kroeber, Srinivas, F G Bailey, Daniel Lerner. बताइए इनमें से कौन तर्क देता है कि जातियां सामाजिक वर्गों की विशिष्ट स्वरूप है जो कम से कम प्रवृत्ति के रूप में सभी समाजों में पाई जाती है? यहाँ पर राइट क्या होगा?
क्रोबर होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, प्रजाति एक प्राणीशास्त्रीय अवधारणा है, निम्न में से किस विद्वान ने कहा? इनमें से किसका कहना है कि प्रजाति एक प्राणीशास्त्रीय अवधारणा है? ऑप्शन है Bujins and Bujins, Hutton, Risley, Hobel. Bujins and Bujins, Hutton, Risley, Hobel. बताइए राइट क्या होगा यहाँ पर? Bujins and Bujins, option A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, मानवीय इच्छाओं द्वारा निर्मित सामाजिक संबंधों का अध्ययन समाजशास्त्र का मुख्य लक्ष्य है। इनमें से किसने समाजशास्त्र का मुख्य लक्ष्य मानवीय इच्छाओं के द्वारा बना बने या निर्मित जो सामाजिक संबंध होते हैं उनको माना? जो सामाजिक संबंध है उनको समाजशास्त्र का मुख्य लक्ष्य इनमें से किसने माना? और इन संबंधों का जो निर्माण होता है वो मानवीय इच्छाओं के द्वारा होता है। ऑप्शन है Tönnies, von Wiese, Spencer, Durkheim. Right क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर हो जाएगा टॉनीज। टॉनीज हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और टॉनीज ने समाजशास्त्र को तीन भागों में विभाजित किया था। पहला है विशुद्ध समाजशास्त्र, ठीक है, पहला क्या है? विशुद्ध समाजशास्त्र है। दूसरा है व्यवहारिक समाजशास्त्र, ठीक है, दूसरा क्या हो जाएगा? व्यवहारिक समाजशास्त्र हो जाएगा। और तीसरा हो जाएगा प्रयोगसिद्ध समाजशास्त्र, ठीक है, तीसरा क्या हो जाएगा? प्रयोग प्रयोगसिद्ध समाजशास्त्र। तो ये तीन प्रकार बताए हैं टॉनीज ने, इन्हें भी याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, किसका कहना है कि समाजशास्त्र विभिन्न अंतर्क्रिया की भूमिकाओं की एक व्यवस्था है? Nadel, Parsons, Green, Linton options हैं। समाजशास्त्र विभिन्न अंतर्क्रिया की भूमिकाओं की एक व्यवस्था है। यहाँ पर राइट क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा पार्सन्स, ठीक है, पार्सन्स हो जाएगा ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। अब यहाँ पर देखिए, सामाजिक व्यवस्था के निम्न प्रकारों की चर्चा की है। आर्थिक व्यवस्था, पारिवारिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, व्यक्तित्व व्यवस्था दिया गया है। और कूट है Parsons, Max Weber, Spencer, Durkheim. सामाजिक व्यवस्था के इन प्रकारों की चर्चा किसने की है? किसने बात किसने सामाजिक व्यवस्था के इन ये चार प्रकार बताए हैं? आर्थिक व्यवस्था, पारिवारिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, व्यक्तित्व व्यवस्था। यहाँ पर राइट क्या होगा बताइए?
राइट क्या होगा यहाँ पर? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पार्सन्स। और पार्सन्स ने आपको बताया गया है जैसा कि अभी कि पार्सन्स के तीन महत्वपूर्ण योगदान रहे हैं समाजशास्त्र में, जिसमें से एक सामाजिक व्यवस्था भी है, सोशल सिस्टम भी है। और इनकी बुक का नाम क्या है जिसमें उन्होंने सोशल सिस्टम की बात की है, द सोशल सिस्टम नाम से है, जो कि 1951 में आती है। 1951 में आती है बुक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पार्सन्स हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कथनों में से सही बताना है क्या है। आइए देखते हैं। जादू कल्पना पर आधारित है जबकि विज्ञान ठोस तथ्यों व वास्तविकता पर आधारित है। जादू के परिणामों की पुनर्परीक्षा नहीं की जा सकती पर विज्ञान के परिणामों की पुनर्परीक्षा की जा सकती है। जादू का संबंध अलौकिक जगत से होता है जबकि इसका संबंध यानी कि विज्ञान का संबंध प्राकृतिक जगत से होता है। और लास्ट में उपयुक्त सभी है। देखिए सही बताना है, जादू और विज्ञान से संबंधित हैं यहाँ पर। सही क्या होगा इसमें? ऑप्शन डी होगा, ठीक है, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने यह माना कि धर्म मनुष्य एवं समाज के सामाजिक नियंत्रण में सदैव एक अत्यंत महत्वपूर्ण उपकरण रहा है? Fraser, Berger, Malinowski, Ross options दिए गए हैं। Fraser, Berger, Malinowski, Ross options दिए गए हैं। जो धर्म है वह मनुष्य और समाज के सामाजिक नियंत्रण में हमेशा एक महत्वपूर्ण उपकरण रहा है। इनमें से किसका ये तर्क है, किसका ये मानना है? राइट क्या होगा यहाँ पर? राइट होगा मेलिनोवस्की। मेलिनोवस्की ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मेलिनोवस्की जो कि व्यक्तिवादी प्रकारवादी हैं और इन्होंने मानवीय आवश्यकता का सिद्धांत दिया था, जिसमें कि तीन तीन तरह की आवश्यकताओं की बात की थी, प्राथमिक आवश्यकता, द्वितीयक आवश्यकता और तृतीयक आवश्यकता। और इन्हीं मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति का साधन किसे बताया था मेलिनोवस्की ने? संस्कृति को बताया था। और इस संस्कृति का निर्माण किसने किया है? मनुष्यों ने किया है अपनी इन्हीं आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए। तो इन बातों को ध्यान में रखिएगा, प्रश्न में पूछा जाता है। इसके अलावा जादू मैजिक की भी बात इन्होंने की है मेलिनोवस्की ने। जादू के भी दो प्रकार बताए हैं, सफ़ेद जादू जो कि दूसरों के कल्याण के लिए होता है और काला जादू ब्लैक मैजिक जो कि दूसरों को कष्ट पहुंचाने के लिए, हानि पहुंचाने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या वृद्धि के लिए पूंजीवाद समाज उत्तरदायी रहा है, यह तर्क है। Karl Marx, Kingsley Davis, Durkheim, Spencer. जनसंख्या वृद्धि के लिए पूंजीवाद समाज उत्तरदायी रहा है।
जनसंख्या वृद्धि के लिए पूंजीवादी समाज को एक महत्वपूर्ण कारण या जिम्मेदार या फिर उत्तरदायी किसने माना है? राइट क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर हो जाएगा कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स इनको पूरा ही कंप्लीट कराया जा चुका है। इनके जो थ्योरीज हैं, कॉन्सेप्ट्स हैं, जैसे कि द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का सिद्धांत, संरचना के दो प्रकार, अधोसंरचना या अधिसंरचना जिसे कहा जाता है, ये क्या है, स्वयं में वर्ग की अवधारणा, स्वयं के लिए वर्ग की अवधारणा, वर्ग संघर्ष, क्लास कॉन्फ्लिक्ट जिससे रिलेटेड प्रश्न एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट है ये इनका, इनकी, इनकी थियोरी। इसके अलावा सरप्लस वैल्यू, अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, मिथ्या चेतना, ये सभी इंपॉर्टेंट इनके कॉन्सेप्ट्स हैं, थियोरीज हैं जिन्हें, जिन पर क्लासेस ली जा चुकी हैं। इसके अलावा एक क्लास हुई है इनके महत्वपूर्ण कथन से संबंधित जो कि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, और फिर बाकी की जो क्लासेस हैं तीन चार वो इनके MCQs से रिलेटेड है, यानी कि मार्क्स से रिलेटेड जो MCQs पूछे जाते हैं, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम्स में अभी तक पूछे गए हैं, उन सभी को उन क्लासेस में कराया गया है। और इनका कार्ल मार्क्स से आपको प्लेलिस्ट में, चैनल के प्लेलिस्ट में ही फोल्डर मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से चेक कर लीजिएगा और वहाँ से उन क्लासेस को देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, निम्न में से किसने प्रकार्यात्मक दृष्टिकोण से परिवार के अप्रकार्यात्मक पक्ष का अध्ययन किया है? प्रकार्यात्मक दृष्टिकोण से परिवार का अप्रकार्यात्मक पक्ष का अध्ययन इनमें से किसने किया है? F G Bailey, S C Dubey, Kingsley Davis, Vogel and Bell options है। F G Bailey, S C Dubey, Kingsley Davis, Vogel and Bell options दिए गए हैं। यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? किंग्सले डेविस होगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। प्रश्न है, किसके अनुसार नाभिकीय परिवार समाज की एक आधारभूत संरचनात्मक इकाई है? जो न्यूक्लियर फैमिली है, जिसे एकांकी परिवार कहा जाता है, एकांकी परिवार को समाज की एक आधारभूत संरचनात्मक इकाई इनमें से किसने माना है? Roger and Harris, F Vogel, Leech, MacIver options दिए गए हैं। Roger and Harris, Vogel, Leech, MacIver options दिए गए हैं। यहाँ पर राइट क्या होगा? राइट हो जाएगा Roger and Harris, option A यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, समाजशास्त्र का जन्म स्थान है अमेरिका, फ्रांस, इंग्लैंड, जर्मनी। बताइए। UP-PGT के एग्जाम्स में कई बार इस तरीके का प्रश्न पूछा गया है, समाजशास्त्र का जन्म स्थान क्या है इनमें से? फ्रांस है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक परिघटना को समझने में निम्न में से कौन प्रकार्यात्मक उपागम नहीं अपनाता है? Alexander, Kingsley Davis, R K Merton, Habermas. सामाजिक परिघटना को समझने में इनमें से कौन प्रकार्यात्मक उपागम को नहीं अपनाता है? Alexander, Kingsley Davis, R K Merton, Habermas options दिए गए हैं। सही क्या होगा यहाँ पर?
तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हेबरमास, ठीक है। और हेबरमास का एक क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है कि किसने आधुनिकता को अधूरा प्रोजेक्ट या आधुनिकता को अधूरी परियोजना इनमें से किसने कहा है, तो ये हेबरमास का है, इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस दृष्टिकोण की वकालत किसने की है कि समाजशास्त्र का अध्ययन क्षेत्र दैनिक जीवन की सहज बुद्धि है? प्रकार्यात्मकवाद, संरचनावाद, परिघटनावाद, विनिमय सिद्धांत। राइट क्या होगा यहाँ पर? राइट हो जाएगा परिघटनावाद, ठीक है, परिघटनावाद या राइट होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने इंग्लैंड की जेलों में बंद अपराधियों का अध्ययन सामाजिक सर्वेक्षण विधि से किया है? White, John Howard, PV Young, Green options दिए गए हैं। यहाँ पर राइट क्या होगा? इंग्लैंड की जेलों में जो बंद अपराधी हैं उनका अध्ययन सोशल सर्वे मेथड से इनमें से किसने किया है? White, John Howard, PV Young, Green options हैं। राइट क्या होगा यहाँ पर? राइट आंसर हो जाएगा जॉन हॉवर्ड, ठीक है, जॉन हॉवर्ड होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, साक्षात्कार मूल रूप से सामाजिक अंतरक्रिया की एक प्रक्रिया है या कहना है? Goode and Hart, Kingsley Davis, Mead, Spencer options हैं। साक्षात्कार को मूल रूप से सामाजिक अंतरक्रिया की प्रक्रिया इनमें से किसने माना है? साक्षात्कार इंटरव्यू, इंटरव्यू को सामाजिक अंतरक्रिया की एक प्रक्रिया, एक प्रोसेस इनमें से किसने माना है? तो यहाँ पर हो जाएगा किंग्सले डेविस, ठीक है, किंग्सले डेविस होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर मिलान करना है, मौखिक सर्वेक्षण, प्रतिचयन, वैदिक अध्ययन दिया गया है, देखकर बताइए सही क्या होगा, बताइए, देखकर बताइए यहाँ पर राइट क्या होगा। एक सेकेंड, इससे पहले वाला जो क्वेश्चन था, साक्षात्कार को सामाजिक अंतरक्रिया की एक प्रक्रिया किसने माना है, तो यहाँ पर गुड एंड हॉट होगा, ठीक है, गुड एंड हॉट होगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। गुड एंड हॉट ने इंटरव्यू यानी कि साक्षात्कार को सामाजिक अंतरक्रिया की एक प्रक्रिया माना है, ठीक है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। और यहाँ पर जो मैचिंग वाला है, मिलान वाला है, तो यहाँ पर क्या होगा, मौखिक की बात की जाए तो यहाँ पर लोगों का ज्ञान से रिलेटेड हो जाएगा, ठीक है, सेकंड हो जाएगा। सर्वे की बात आती है तो परिणात्मक, एक सेकेंड, सर्वेक्षण की बात आती है तो परिमाणात्मक आंकड़े हो जाएगा।
प्रतिचयन की बात आती है तो समग्र का प्रतिनिधि हो जाएगा, ठीक है, समग्र का प्रतिनिधि। और केस जो स्टडी है उससे रिलेटेड हो जाएगा तो किसी भी इकाई का गहन अध्ययन इसमें होता है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर, ठीक है। मौखिक हो जाएगा लोगों का ज्ञान, सर्वेक्षण में आ जाएगा, सर्वे में आ जाएगा परिमाणात्मक आंकड़े, प्रतिचयन प्रतिचयन में आ जाएगा समग्र का प्रतिनिधि, और जो केस स्टडी है वैदिक अध्ययन है इसमें इकाई का गहन अध्ययन किया जाता है, तो हो जाएगा ऑप्शन बी यहाँ पर राइट। अब यहाँ पर देखिए बुक्स दी गई है, madness and civilization, capitalism and modern social theory, writing and difference, structural anthropology, बताइए देखकर। और ये सारी बुक्स बताई गई हैं पहले कई बार। प्लेलिस्ट में एक फोल्डर भी आपको मिलेगा Sociology की इंपॉर्टेंट बुक से रिलेटेड, एंड उन क्लासेस में काफ़ी ज़्यादा बुक्स बताई गई हैं जो कि इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम्स के लिए, तो उसे आप लोग डेली थोड़ा थोड़ा करके याद कर लीजिए। यहाँ पर देखिए जो मैडनेस एंड सिविलाइजेशन है ये किसकी है? फूको की है, ठीक है, किसकी है? फूको की है। Capitalism and modern social theory, capitalism and modern social theory किसकी हो जाएगी? एंथोनी गिडेंस की। राइटिंग एंड डिफरेंस ये किसकी हो जाएगी? देरिदा की हो जाएगी। और स्ट्रक्चरल एंथ्रोपोलॉजी ये हो जाएगी लेविस्ट्रॉस की, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं। अब इनमें से कौन सा युग्म सही नहीं है ये बताना है। सामाजिक तथ्य दुर्खीम, ऐतिहासिक भौतिकवाद कार्ल मार्क्स, प्रस्तुति एवं भूमिका रॉल्फ टर्नर, बहुल परंपरा एस सी दुबे। सही नहीं है बताना है, बताइए। सामाजिक तथ्य दुर्खीम, ऐतिहासिक भौतिकवाद कार्ल मार्क्स, प्रस्थिति एवं भूमिका रॉल्फ टर्नर, बहुल परंपरा एस सी दुबे। तो यहाँ पर क्या होगा? टर्नर नहीं होगा, लिंटन होगा। टर्नर नहीं होगा, लिंटन होगा। लिंटन ने सबसे पहले व्यवस्थित तरीके से प्रस्तुति और भूमिका का अध्ययन किया था अपनी book the study of man में, याद आ रहा है आप लोगों को। और प्रस्तुति और भूमिका इस टॉपिक को कंप्लीट कराया जा चुका है, इसका भी आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा, वहां से उन क्लासेस को कर लीजिएगा जिसने भी नहीं की है। चलिए आगे देखते हैं। लोक संस्कृति की अवधारणा पूछा जा रहा है, इसके प्रवर्तक कौन है? लोक संस्कृति की अवधारणा किसने दी है? R Redfield, Parsons, R Radcliffe, Daniel Lerner. बताइए लोक संस्कृति जिसे फोक कल्चर कहा जाता है, इसका कॉन्सेप्ट किसका है? ये जो कॉन्सेप्ट है वो किसका है? फोक कल्चर, लोक संस्कृति का। राइट क्या होगा? रॉबर्ट रेडफील्ड, ए हो जाएगा यहाँ पर राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिश्रित परिवार की अवधारणा से संबंधित है। Parsons, Linton, Burgess, Murdoch options है। मिश्रित परिवार, परिवार इस टॉपिक को भी कंप्लीट कराया जा चुका है, इसका भी प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट है। MCQs को सॉल्व कराते कराते जो भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उन सभी को क्लास में बताया गया है।
तो यहाँ पर हो जाएगा मर्डॉक, ठीक है, मर्डॉक हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब प्रश्न है पूर्व औद्योगिक परिवार, पूर्व औद्योगिक परिवार की बात किसने की है? Parsons, Goode, C M Arensberg, Durkheim. Parsons, Goode, C M Arensberg, Durkheim options दिए गए हैं। पूर्व औद्योगिक परिवार सही क्या होगा यहाँ पर? सी एम एरेंसबर्ग होगा, ठीक है, सी एम एरेंसबर्ग होगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है द्वितीयक विचलन की अवधारणा। ऑप्शंस है Edwin Lemert, Elliott and Merrill, Durkheim, Marx. द्वितीयक विचलन की अवधारणा किसकी है? Edwin Lemert, Elliott and Merrill, Durkheim, Marx options दिए गए हैं। राइट क्या होगा यहाँ पर? लेमर्ट होगा, ठीक है, ए हो जाएगा यहाँ पर राइट। प्रश्न है प्रजनन परिवार की अवधारणा के प्रवर्तक कौन है? मर्डॉक, गुडे, लीच, वार्नर। प्रजनन परिवार की अवधारणा Murdoch, Goode, Leach, Warner options हैं, बताइए राइट क्या होगा यहाँ पर? वार्नर होगा, ठीक है, वार्नर होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से विसंस्कृतिकरण की अवधारणा के प्रवर्तक है। विसंस्कृतिकरण की अवधारणा पूछा गया है, किसकी है? Yogendra Singh, M N Srinivas, D N Majumdar, S L Kalia options है। Yogendra Singh, M N Srinivas, D N Majumdar, S L Kalia options दिए गए हैं। विसंस्कृतिकरण की अवधारणा पूछी जा रही है, किसकी है? किसकी हो जाएगी ये? मजूमदार की, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। अब यहाँ पर अवधारणा पूछी गई है प्रदर्शनात्मक उपभोग की। प्रदर्शनात्मक उपभोग, वेबलन, कोहेन, शुम्पीटर, होम्स, बताइए Veblen, Cohen, Schumpeter, Holmes options हैं। प्रदर्शनात्मक उपभोग की अवधारणा किसकी है? तो यहाँ पर सही क्या होगा? वेबलेन होगा, ए हो जाएगा यहाँ पर राइट। प्रश्न है बहुनाभिकीय सिद्धांत की अवधारणा। बहुनाभिकीय सिद्धांत किसका है? Parsons, Harris and Ullman, Burgess, Karl Popper. बहुनाभिकीय सिद्धांत Parsons, Harris and Ullman, Burgess, Karl Popper options हैं। बहुनाभिकीय सिद्धांत किसका है? हैरिस एंड उलमैन का है, बी हो जाएगा यहाँ पर राइट। प्रश्न है निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? प्रत्यक्षवाद अगस्त कॉम्ट, समग्र संस्था गॉफमैन, सैनिक समाज स्पेंसर, मिथ्या चेतना सोरोकिन। बताइए सही नहीं है पूछा जा रहा है, गलत बताना है। प्रत्यक्षवाद अगस्त कॉम्ट, समग्र संस्था गॉफमैन, सैनिक समाज स्पेंसर, मिथ्या चेतना सोरोकिन। बताइए सब बताया गया है। और बिहार पीजीटी से एग्जाम से पहले कुछ ही दिन पहले एक क्लास हुई थी Sociology की इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट से रिलेटेड, यानी कि समाजशास्त्र के जो महत्वपूर्ण अवधारणाएं हैं उन पर एक क्लास हुई थी और इस एक क्लास में 200 से ज़्यादा, ठीक है, 200 से ज़्यादा अवधारणाएं कराई गई थी, बताई गई थी। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। सोरोकिन नहीं होगा, ठीक है, सोरोकिन नहीं होगा, मार्क्स होगा, कार्ल मार्क्स। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर राइट। फैलाव की अवधारणा M N Srinivas, S C Dubey, Oscar Lewis, A C Meyer options हैं। फैलाव की अवधारणा किसकी है बताइए? तो यहाँ पर श्रीनिवास हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एंड लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? प्रभु व्यक्ति एस सी दुबे, प्रभु समुदाय ए सी मेयर, प्रभु क्षेत्र ए सी मेयर, अर्ध प्राथमिक समूह कूले। बताइए, सब बताया गया है। प्रभु व्यक्ति एस सी दुबे, प्रभु समुदाय ए सी मेयर, प्रभु क्षेत्र ए सी मेयर, अर्ध प्राथमिक समूह कूले। और प्रभु जाति की अवधारणा किसकी है? एम एन श्रीनिवास की है, ये याद रखिएगा। और यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, गलत बताना था, है ना। तो प्रभु समुदाय की अवधारणा ए सी मेयर की नहीं है, किसकी है? रॉय बर्मन की है। किसकी है? रॉय बर्मन की है, ठीक है, रॉय बर्मन की है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.